गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, वेलकम टू माय चैनल. बेटा आज हम करेंगे Class 7th की साइंस की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 24, जो कि आपकी डेट 23 दिसंबर की है। आज की वर्कशीट में हम करेंगे घास खाने वाले जंतुओं में पाचन। तो जो जंतु घास खाते हैं उनमें कैसे पाचन होता है। कोमल जो कक्षा 7 की एक विद्यार्थी है, एक नज़दीकी पशुशाला में गई। वहाँ उसने देखा कि गाय और भैंस आराम करते हुए भी अपना मुंह चलाए जा रही थी। उसे बहुत आश्चर्य हुआ। फिर उसने अपनी टीचर से जाके पूछा, घास खाने वाले जो जंतु होते हैं गाय भैंस, भोजन को जल्दी जल्दी निकलकर आमाशय में एक अलग भाग में भंडारित कर लेते हैं। यह भाग रूमेन कहलाता है। देखिए गाय और जो भी घास खाने वाले जानवर होते हैं वो क्या करते हैं, वो जल्दी जल्दी खाने को, घास को निगल लेते हैं और एक यहाँ पे इकट्ठा कर लेते हैं, और जिस पार्ट में वो इकट्ठा होता है उसको रूमेन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर भोजन का आंशिक पाचन होता है, आधा पचता है। फिर क्या होता है, जब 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 इन्हें ज़रूरत होती है तो ये इसमें से वापस, जैसे जुगाल, इसे जुगाल कहते हैं, परंतु बाद में जंतु इसको छोटे पिंडकों के रूप में पुनः मुख में ले लेता है, जिसे वह चबाता रहता है। फिर वापस थोड़े थोड़े टुकड़ों में ले लेता है और फिर बाद में धीरे धीरे चबाता रहता है। आंशिक रूप से पचे हुए जुगाल को रुमेन से मुंह में लेकर चबाने की जु, को जुगाली करना कहते हैं। वापस जब वो दोबारा लेके रुमेन में से चबाने लगता है तो उसको जुगाली करना कहते हैं, इंग्लिश में रोमेंथन कहते हैं। और ऐसे जो जंतु हैं उनको रूमिनेंट्स कहते हैं या फिर रोमंथी कहते हैं। घास में सेल्यूलोज होता है सबसे ज़्यादा, जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। रूमिनेंट्स में क्षुद्रांत एवं बृहदांत्र के बीच एक थैलीनुमा बड़ी संरचना होती है जिसे अधनाल कहते हैं। ठीक है, अधनाल जिसके अंदर सेल्यूलोज इकट्ठा होता है। भोजन के सेल्यूलोज का पाचन यहाँ पर कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होता है, यानी कि मनुष्य के अंदर ये चीज़ें नहीं होती हैं, जिसकी वजह से हम सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। ठीक है, भोजन के सेल्यूलोज का पाचन यहाँ पर कुछ जीवाणु द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं। चलिए अब हम क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है रुमेन किसे कहते हैं, तो आप फर्स्ट का आंसर लिखेंगे यहाँ से, ये पूरा आप यहाँ तक आंसर लिखेंगे, ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा, रुमेन कहलाता है। फिर सेकंड क्या है, रूमिनेंट्स के तीन उदाहरण दीजिए। तो बेटा रूमिनेंट्स के तीन उदाहरण हैं, एक तो हो गए गाय भैंस और आप एक लिख सकते हैं बकरी। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड हो जाएगा। जो घास खाते हैं उनके जानवरों के नाम लिखने हैं आपको। फिर है मनुष्य सेलुलोज का पाचन क्यों नहीं कर सकता है, तो आप लिखेंगे भोजन के सेलुलोज का पाचन यहाँ पर कुछ जीवाणु द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं। तो ये आपका थर्ड हो जाएगा। ठीक है, सेलुलोज का पाचन, हाँ यहीं से आप इसका लिख दीजिएगा, यहाँ की जगह लिख दीजिएगा आप रूमिनेंट्स में। ठीक है, रूमिनेंट्स, रूमिनेंट्स में आप लिखेंगे भोजन के सेलुलोज का पाचन रूमिनेंट्स में कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है जो मनुष्य के आहार नली में अनुपस्थित होते हैं। ये आपके थर्ड का आंसर हो जाएगा। चलिए फिल इन ब्लैंक्स, घास में क्या होता है? सेल्यूलोज होता है, सेल्यूलोज होता है जो एक प्रकार का क्या है? कार्बोहाइड्रेट। यहाँ पे आप लिखेंगे कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। फिर क्या है? जंतु जो जुगाली करता है उसको क्या कहते हैं? रूमिनेंट्स, रूमिनेंट्स, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है रूमिनेंट्स, यहाँ पर रोमनथी भी लिख सकते हैं आप, रोमथी। तो यहाँ आपकी वर्कशीट खत्म होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you.